हेलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में मैं आपको यह बताने जारूं कि कैसे आप अपने Vivo Y02 Android वाइलफोन में आप जो एम्बेंट लाइट एफेक्ट सेटिंग को आप यूज कैसे कर सकते हैं ठीक है यह एम्बेंट लाइट एफेक्ट सेटिंग के बारे में आपको मैं ज एम्बेंट लाइट एफेक्ट इसे आपको सेलेक्ट करना है तो यहाँ पर आपको नीचे की साइड में यह option मिलता है on screen display इसके सामने बटन को आपको on करना है नीचे की साइड में आपको काफी सारे option highlight हो जाते है इन में से आपको दो option को use करना है जैसे incoming call का और नीचे notification का यह जो incoming call के सामने बटन दे रहा है इसे आपको सेलेक्ट करना है तो यह on हो जाएगी setting और ठीक है और इसके बाद आपको नीचे यह notification के सामने बटन को इसे आपको on select करके setting को on करना है ठीक है अब यहाँ पर यह setting कैसे काम करती है जब भी आपके mobile phone पे है ना कोई भी incoming call आए light effect for incoming call इस option को tap करना है ठीक है तो जब भी incoming call आएगा आपके mobile phone की screen पे इस तरीके से चार ओर एक light दिखाई देती है ठीक है आप नीचे की side में यह light को आप changes कर सकते हैं किसी दूसरे option पर select करगे ठीक है incoming call जब भी आपका आएगा तो इस तरीके से आपके mobile phone के चार ओर एक light दिखाई देगी ठीक है अगर आप यहां पर नीचे की side में कोई सा भी option सेलेक्ट करते हैं तो इसे apply जरूर करना है ठीक है तो incoming call आने पर आपको वह वाली light आपको show होगी आपकी mobile phone के चार ओर ठीक है और notification में नोटिफिकेशन में इसी तरीके से आपको सबसे नीचे की side में आपको यह option सेलेक्ट करना है light effect for notification इस option को सेलेक्ट करना है तो दोस्तों कोई भी notification आपके mobile phone पर आगा न तो आपके mobile phone के चार ओर इस तरीके से light दिखाई देगी ठीक है तो यहां पर आप नीचे की side में इसे drag करके आप कोई सी भी light को आप यहां पर सेलेक्ट कर सकते है और इस तरीके से कोई भी notification आएगा न आपके mobile phone पर तो आपकी यह phone की screen इस तरीके से light को मतलब शो करेगा ठीक है तो यह apply करना न भूले ठीक है तो इस तरीके से आप यह setting को on कर लिजे और इस setting का यह use होता आपके mobile phone में ठीक है